Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो मेरी VEG RASOI में आप लोगों का स्वागत है। आज की जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ ये है इन कुरकुरी खस्ता मठरी की। जैसे कि आपने देखा ही है, होली हो चाहे दिवाली हो, जब तक घर में मठरी ना बने जब तक तो मज़ा आता ही नहीं है। तो मेरी जो टिप्स हैं जो इनको कुरकुरी और खस्ता बनाती हैं, तो चलिए मैं आप लोगों के साथ share करती हूँ। मठरी बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन कटोरी मैदा ली है और इसमें मैंने यहाँ आधी कटोरी रवा ऐड किया है। इसको हम अच्छे से छान लेते हैं। तो अब मैंने यहाँ एक चम्मच अजवाइन ली है, इसको मैंने यहाँ हथेली से रफ करके डाला है, इससे इसकी खुशबू काफ़ी अच्छी आती है। और अब हम इसमें नमक डालेंगे, तो आप अपने स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर दीजिए। अब हमने इसमें मोन डालना है, तो मोन का जो रेशो है वो तीन कटोरी, यदि हमने मैदा लिया है तो उसमें हमें एक कटोरी मोन डालना है। आप मोन, ये मैंने यहाँ वनस्पति घी यूज़ किया है। इसको अच्छे से मिला लेते हैं और इसे हमको कैसे पता चलेगा सही है, तो आप इसमें कैसे मुट्ठी बना के देखिए, अगर हमारी ये मुट्ठी बन रही है तो हमारा मोन इसमें बिल्कुल परफेक्ट है। वो अब हम इसको मारने के लिए गुनगुने पानी का यूज़ करेंगे। ये मैंने यहाँ गुनगुना पानी से ही पूरा आटा तैयार किया है।
मठरी का हमारा आटा लग के तैयार है। देखिए हमको ये थोड़ा टाइट ही आटा मारना है। ये हमारा आटा लग चुका है, तो अब हम इसको आधे घंटे के लिए रख देते हैं किसी बर्तन से ढक के।
आधा घंटा हो गया है, तो चलिए अब हम इसकी बड़ी बड़ी लोइयां बनाते हैं।
हमने इसकी बड़ी, हमने इसकी लोई बना के अब इसको हमें इस तरीके से मोटा मोटा बेलना है। चलिए तो अब हम इसकी कटिंग करते हैं। साइड के जो कॉर्नर है इन्हें हमें कट करके अलग हटा देना है। जैसे हमें आप किसी भी शेप में इनको काट सकते हैं।
हमारी ये मठरी बन गई है, तो चलिए अब हमको एक कढ़ाई में ऑयल लेना है। मैंने यहाँ एक कढ़ाई में ये रिफाइंड ऑयल लिया है, आप चाहो तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है, तो अब हम इसमें मठरी डाल देते हैं और इसको स्लो फ्लेम पे ही पकने देना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, जब तक हम इनको स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। फ्लेम हमको हाई नहीं करनी है, इनको हमको स्लो में ही पकाना है, जिससे कि ये काफ़ी खस्ता बनती हैं। अगर आप हाई कर देंगे तो ये जल जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। ये गोल्डन ब्राउन हो गई हैं, तो चलिए तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। हमारे ये खस्ता मठरी बन चुकी हैं और ये बन के बिल्कुल तैयार हैं। आप लोग चाय से इसे खाइए और आप खा के बताइए ये कैसी लगी। ये देखिए कितनी खस्ता है, बिल्कुल मार्केट जैसी। यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like share comment ज़रूर कीजिए। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी नई रेसिपी के साथ। तो आज के लिए thank you.